हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The E Nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI 01 का दिसंबर 2022 का क्वेश्चन पेपर सॉल्व करने जा रहे हैं। अगर हम अपने बुक के बारे में बात करें तो एशियंट एंड मिडाइवल सोसाइटीज़ हमारे बुक का नाम हो गया, जिसके अंदर हम बात करते हैं कि प्राचीन काल में मानव का उद्भव किस प्रकार से हुआ, मानव ने अपना जो कृषि पशुपालन का विस्तार किस प्रकार से किया, किस तरह से पशुपालन कृषि की ओर अग्रसर हुआ और मानव का जो आसपास का समाज था उसका किस तरह से विकास हुआ, किस तरह से विस्तार हुआ, ये सारे रिलेटेड टॉपिक्स हम इस बुक के अंदर में कवर करते हैं। अगर हम अपने आज के क्वेश्चन पेपर के बारे में बात करें तो इस क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करने के लिए हमें तीन घंटे का टाइम मिलता है। सौ नंबर का पूरा क्वेश्चन पेपर होता है, दस क्वेश्चन आते हैं, दस में से हमें फाइव क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने होते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो आपको पूरे क्वेश्चन पेपर के अंदर में याद रखना है हमेशा की तरह, हर एक क्वेश्चन का जो आंसर आप लिखोगे उसका एक प्रॉपर वर्ड लिमिट है। आपको 500 वर्ड के अंदर में ही आंसर लिखना है। अगर आप इसे ज़्यादा लिखते हो तो भी नंबर कटेंगे, इससे कम लिखते हो तो भी आपके नंबर कटेंगे। तो आपको ये वर्ड लिमिट को पूरा मेंटेन करके चलना है, उस वर्ड लिमिट के दायरे में ही आपको आंसर लिखना है। यहाँ पे आज हम एक चीज़ और भी बात करने वाले हैं कि अगर हम जो भी आंसर्स लिखते हैं उसका एक टारगेट बेस कितना नंबर होना चाहिए, कितना हम टारगेट लेके चले कि इतना नंबर एटलीस्ट मिलना चाहिए। जो भी आप आंसर लिखते हो आपको पहले ही आइडिया मिल जाएगा कि किस तरह का आप आंसर लिख रहे हो। तो कोशिश ये करो कि एवरेज जो आंसर्स बनाते हो आप, एवरेज आंसर जो मतलब उसमें ज़्यादा प्रॉपर आइडियाज़ नहीं है, प्रॉपर पुट नहीं कर पा रहे हो, तो फिर भी उसको टारगेट करो कि सोलह प्लस कम से कम मिले आपको, सिक्सटीन प्लस का टारगेट लेके चलो कि एटलीस्ट इतना मिले कि वो देखने में अच्छा लगे, सिक्सटीन प्लस मिले। ठीक है, अगर आप बहुत अच्छे तरीके से प्रिपेयर कर रहे हो, साल भर अपने टाइम दिया है, तो एटलीस्ट नाइन्टी प्लस का तो टारगेट लेके चलो कि नाइन्टी, नाइन्टी प्लस का आपको एटलीस्ट वो नंबर मिले, जिससे एक एवरेज और सेटिस्फेक्शन वाला नंबर आपको लगना चाहिए जब आपका एमए का रिजल्ट आए। ठीक है, तो ये करके चलना है और हमें कोशिश करना है कि अच्छे से हम आंसर को एक्सप्लेन करें। मेन चीज़ क्या होता है कि क्वेश्चन के अंदर में क्या पूछा गया, हमें क्वेश्चन जब समझ में आता है तब हम आंसर लिखते हैं। कई बार होता है कि क्वेश्चन पूछा कुछ और जाता है, बताते कुछ और है, जिसके कारण से भी हमारे नंबर कटते हैं। अगर आप पॉइंट टू पॉइंट रिलेवेंट लिखते हो ना, जो क्वेश्चन से रिलेवेंट है, तो नंबर अच्छे बनते हैं। ठीक है, आप कितने वर्ड में लिख रहे हो ये भी मैटर करता है। कई बार क्या होता है कि हम माइंड में सेटअप रहता है, माइंड में बना रहता है कि MA History का एग्जाम दे रहे, हिस्ट्री का एग्जाम दे रहे, तो पेज भरना है, बहुत सारा लिखना है, तो हम जो मर्जी कहानी लिख देते हैं। वो कहानी लिखने से नंबर नहीं मिलता। रेलेवेंट लिखो, जो क्वेश्चन पूछ रहा है सिर्फ उतना लिखो, तब मज़ा आता है और उसके नंबर प्रॉपर मिलते हैं, कहीं नंबर नहीं कटते। ठीक है, चलिए आज का हम अपना क्वेश्चन पेपर स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले दोस्तों जो हमारा पहला क्वेश्चन आता है, पहला क्वेश्चन कहता है कि पूरा पाषाण काल से नव पाषाण काल में जो औजार बनने की तकनीक थी, परिवर्तन आए, उसके अंदर में क्या चीज़ें थी, किस तरह से परिवर्तन आया, उसके बारे में हमें चर्चा करना है। अब देखो, जो पूरा पाषाण काल है वो सबसे पहला काल के तौर पर हम जिसको डिफाइन करते हैं कि सबसे पहला काल जहाँ पे मानव का उद्भव हुआ, मानव अपना विकास करना स्टार्ट किया। यहाँ पर इस टाइम पर जो मानव का उद्भव हुआ, मानव किस तरह से अपना जीवन व्यापन कर रहा था, ठीक है, इसके बारे में हम बात करें तो मानव क्या करता था, अपना जीवन व्यापन के लिए शिकार करता था।
शिकार पर निर्भर था पूरी तरह से, जहाँ पे जानवरों को, छोटे जानवरों को मारकर खाता था, ठीक है। साथ साथ में क्या करता था, संग्रहण करता था। वो क्या करता था, संग्रहण करता था। जो भी कंदमूल के फल हैं, छोटे जानवरों का शिकार हो रखा है, कोई मरा हुआ जानवर, उसको इकट्ठा किया, उसको खाया पिया, उससे अपना जीवन व्यतीत कर रहा था। संग्रहण के साथ साथ में क्या करता था, रसद करता था। रसद क्या होता है कि जैसे मान लो कोई बड़ा जानवर मरा हुआ है, उसको खुरच खुरच के खाना, उसको साफ करना, वो रसद कहलाता है। या फिर इन सबसे भी ऊपर आकर क्या करता था, मछलियों को पकड़ता था, मछलियों को पकड़ कर खाता था। तो इस तरह से अपना जीवन व्यापन आरंभ में मानव करता था पूरा पाषाण काल में। अब देखो इसमें सबसे पहला मैंने बोला शिकार करना। तो शिकार करने के लिए मानवों को किसकी जरूरत पड़ती है, औजार की जरूरत पड़ती है। जब हम औजार की बात करते हैं कि औजार, तो औजार मानव ने किस प्रकार से निर्माण किया, तो स्टार्टिंग में देखा गया कि पत्थरों के औजार बनाए गए। जब पत्थरों के जो औजार थे वो बहुत बड़े थे, बड़े थे, बड़े होने के कारण से क्या हुआ, उनको कैरी करना, उनसे शिकार करना हर बार पॉसिबल नहीं रह पाता था, ठीक है। और वो उतने धारदार नहीं होते थे, उतने ज़्यादा सक्सेसफुल नहीं रहे, उनकी सक्सेसफुल रेटिंग भी बहुत कम एक तरह से आप आंक सकते हो अगर आप उनके औजार के बारे में पढ़ते हो तो। समय के साथ में जब परिवर्तन होता है, धीरे धीरे आगे बढ़ता है समय, तो जब नवपाषाण काल से, जब ये पूरा पाषाण काल से नवपाषाण काल की ओर जब मानव अग्रसर होता है, तो जो इनके औजार के जो साइज होते हैं ना, वो धीरे धीरे छोटे होते चले जाते हैं। फलक जो उनकी धार होती है ना, वो बहुत तेज होती चली जाती है। उनको पकड़ने लायक बना पाते हैं, जिससे उनको हाथ में सही से पकड़ सके। स्टार्टिंग में तो पकड़ने लायक नहीं बन पाया था, बट धीरे धीरे समय के साथ में उसके अंदर में विकसित करते, परिवर्तन करते तकनीक के अंदर में, और औजार को पकड़ने लायक बनाते हैं। और जब हम नवपाषाण काल की बात करते हैं तो वहाँ पे धातुओं का इंट्रोडक्शन हो चुका था, धातु आ चुके थे, धातु के बारे में मानव को ज्ञान हो चुका था, धातु का उपयोग करना मानव सीख चुका था, और धीरे धीरे औजारों के अंदर में धातुओं का प्रयोग किया जाने लगा, जिसके अंदर में हम देखते हैं लोहे का प्रयोग किस तरह से हुआ, तांबे का प्रयोग किस तरह से हुआ, ठीक है, किस तरह से इनका उपयोग करके मजबूत और धारदार हथियार बनाए गए, जिसके अंदर हम बात करते हैं कुल्हाड़ी का, हंसुआ का, ठीक है, भाले का, बर्छे का। तो इस तरह से कई सारे हथियारों का भी आपको इस बुक के अंदर में जिक्र मिलता है। तो आपको नॉर्मली इस क्वेश्चन के अंदर में बताना क्या है कि पूरा पाषाण काल था क्या, किस प्रकार से मानव का यहाँ पे उद्भव हुआ, किस तरह से आगे बढ़ा और किस तरह से उन्होंने औजार बनाया पूरा पाषाण काल में। और नवपाषाण काल तक आते आते मानव का औजार का स्वरूप जो परिवर्तित हुआ वो किस प्रकार से हुआ, किस प्रकार से विकसित हुआ, ये आप पहले क्वेश्चन के अंदर में डिफाइन करते हो। इतना लिखोगे, पहला ही चैप्टर है, अच्छे से आराम से बना सकते हो, कोई डिफिकल्ट वाली बात है नहीं। और मैंने बहुत सारे क्वेश्चंस करवा रखे हैं पहले ही एम एच आई जीरो वन के, एम एच आई जीरो वन के बहुत सारे क्वेश्चन पेपर सॉल्व करवा रखे हैं, आप उनको भी देखोगे तो वहाँ पे क्वेश्चन बहुत बार रिपीट हुआ है, तो आप इजीली इसका आंसर दे सकते हो। चलिए हम सेकंड क्वेश्चन की ओर बात करते हैं। सेकंड क्वेश्चन कहता है कांस्ययुगीन समाज में व्यापार के पैटर्न की चर्चा कीजिए, किस प्रकार से व्यापार किया जाता था इसके बारे में यहाँ पे पूछा जाता है। देखो यहाँ पे व्यापार के बारे में जब आप बात करते हो तो व्यापार की जो तरीका रहता है कांस्ययुगीन समाज की जब हम बात करते हैं तो यहाँ पे हम कौन कौन सी जगह की बात करते हैं, मिस्र की बात करते हैं, मेसोपोटामिया की बात करते हैं, सांग की बात करते हैं, हड़प्पा सभ्यता की बात करते हैं, ठीक है। कांस्ययुगीन सभ्यता के अंदर में इन सभी जगहों को हम काउंट करके चलते हैं कि यहाँ पर व्यापार मतलब यहाँ पे रह, रही होगी समाज के अंदर में, कांस्ययुगीन समाज के अंदर में उसको काउंट करते हैं।
अब देखो, जब हम व्यापार की बात करते हैं तो ये देखने के लिए मिलता है कि काफ़ी सारी चीज़ें जो विलासिता की वस्तुएं थी हड़प्पा के अंदर में मिली, तो सेम वस्तुएं मिस्र के अंदर में भी देखने के लिए मिलती है, कई बार मेसोपोटामिया के अंदर में भी सेम चीज़ देखने के लिए मिलती है। तो इसका ये अर्थ निकाला जाता था इतिहासकारों के द्वारा कि ये व्यापार पद्धति के द्वारा एक जगह से दूसरी जगह गया होगा, ठीक है। और लोग क्या करते थे, मतलब ये व्यापार पद्धति किस प्रकार से बढ़ता चला गया, किस तरह से लोग एक जगह से दूसरी जगह ले जाते थे, तो मेन इसका रीज़न ही निकाला गया कि जो वस्तु क्या होता था व्यापार करने के तरीके से एक जगह से दूसरी जगह जाता होगा, या फिर ना जो विनिमय प्रथा होता था, विनिमय प्रथा बार्टर सिस्टम जिसे हम बोलते हैं, वस्तु के बदले में वस्तु देना, जिसके कारण से एक जगह से दूसरी जगह वो चीज़ें पहुंची होगी, ये मानकर चला जाता है। अब देखो यहाँ पे व्यापार की जब हम बात करते हैं तो व्यापार के भी साक्ष्य मिलते हैं, जिसमें मिस्र के जो खदन थे, मजदूर थे, एक जगह से दूसरी जगह जाया करते थे, मजदूरों में काम करने के लिए जाया करते थे, ठीक है। तो जिसके कारण से भी ये चीज़ें एक जगह से दूसरी जगह ट्रैवल हुआ करती थी, ठीक है। जो बाहरी व्यापारी वर्ग था मिस्र का, मेसोपोटामिया का, ठीक है, सांग का, हड़प्पा का, ये भी एक जगह से दूसरी जगह ट्रैवल करने के साक्ष्य के प्रमाण मिलते हैं, क्योंकि कई जगह पे समाधान जो मृतदाह मिले हैं, समाधान मिले हैं, वहाँ पे बहुत सारी विलासिता की वस्तुएं मिली हैं जो सिमिलर थी दूसरे जगहों से, जिसके कारण से हम ये मान के चलते हैं कि यहाँ पे व्यापारिक पैटर्न भी रहा होगा, ठीक है, समझ में आता है। कुछ और अगर इसके अंदर में हम बात करें तो नॉर्मली क्या रहता था कि ये एक दूसरे से बाहरी व्यापार का संबंध बनाते थे, एक दूसरे पे रिलेशंस पे डिपेंड करता था कि किस तरह का रिलेशन बन रहा है। आज हम व्यापार करते हैं तो हम क्या करते हैं कि व्यापार भरोसे का व्यापार है, ठीक है, भरोसे पे करते हैं, रिलेशंस पे करते हैं कि हाँ हमारी बातचीत आपस में कैसी है, ठीक है। तो वहाँ पे ये मतलब संबंध के बेसिस पे व्यापार करते थे, ये माना जाता था, ठीक है। वस्तु को एक दूसरे से आयात निर्यात किया जाता था आपस में, सांग की बात कर लो, चाहे हड़प्पा की बात कर लो, चाहे मेसोपोटामिया की बात करो, मिस्र की बात करो, वहां पर ये सारी चीजें रहती थी, ठीक है। और ऐसा नहीं होता था कि सिर्फ बाहरी संबंध को स्थापित किया जाता था, जो घरेलू संबंध होते थे घर के अंदर में भी, मतलब हड़प्पा के जो हड़प्पा का व्यक्ति है वो भी एक दूसरे से संबंध स्थापित करते थे। संबंध स्थापित करने का ये भी मतलब नहीं है कि शादी करना या बीवी बच्चे पैदा करना, ऐसा नहीं है। कहने का मतलब क्या कि लेन देन कर रहे हैं, ग्राहक और दुकानदार का जो संबंध होता है, एक व्यापारी और खरीदार का जो संबंध होता है, उस तरह से संबंध स्थापित करना, जैसे साक्ष्य इतिहासकारों को मिलता है, ठीक है। जो अंदाजा लगाया जाता है कि हाँ ये चीज़ें अगर वहाँ पे भी है यहाँ पे तो इस तरह के प्रमाण रहे होंगे, तो ये चीज़ें कर सकते हो, ठीक है। तो ये वाला चैप्टर भी ईजी है, कोई ज़्यादा कुछ है नहीं इसके अंदर में। नॉर्मली इसके अंदर में हम बात करते हैं कि किस प्रकार से प्रौद्योगिकी के टाइम पीरियड पे जब पूरा इंडस्ट्रीज आ रहा था, जहाँ पे हम खनिज पदार्थ की बात करते हैं, किस प्रकार से तकनीक धातु का जब उपयोग करना शुरू किया तो किस प्रकार से व्यापार होता है। और इस पूरे टाइम पीरियड के अंदर में जब हम बात करते हैं कांस्ययुगीन सभ्यता समाज के बारे में, तब यहाँ पे हम धातु का उपयोग भी कर रहे होते हैं, धातु का उपयोग बड़ी मात्रा में करने लग जाते हैं, हम विकसित करते हैं अपने समाज को किस तरह से ग्रो कर रहा होता है ये भी हम देखते हैं, ठीक है। जो पहले धातु थे, मिश्र थे, मिश्रित धातु थे, तांबा वाम्बा, उनका उपयोग करना हम शुरू कर चुके होते हैं और खनिज निकालना शुरू कर चुके होते हैं, जिसके बेसिस पे जो ह्यूमन था वो डेवलप हो रहा था, विकसित हो रहा था, ये हमें इस टाइम पीरियड पे देखने के लिए मिल जाता है, ठीक है, समझ में आता है।
अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्ड, जहां पे हम बात करते हैं प्राचीन यूनान में कुलीन वर्ग और कृषक वर्ग के मध्य संघर्ष। देखो ये वाला क्वेश्चन पेपर मैंने कल भी करवाया था, उसके अंदर में भी ये वाला क्वेश्चन भी रिपीट था। आपका जो पहला क्वेश्चन अभी हमने किया पाषाण काल और नौपा, पूरा नवपाषाण काल वाला, वो भी क्वेश्चन कल वाले क्वेश्चन पेपर के अंदर में रिपीटेड था, और आज ये वाला क्वेश्चन भी कल वाले क्वेश्चन के अंदर में रिपीटेड था। सेम नंबर सेम क्वेश्चन है। अब देखो यहाँ पे ना कुलीन वर्ग लिखा हुआ है, कुलीन वर्ग लिखा हुआ है तो कई बार क्या होता है कि आप बुक पढ़ोगे तो वहां पे कंफ्यूजन हो जाता है कि यार कुलीन वर्ग कहाँ से आ गया, कुलीन वर्ग का क्या मतलब है। तो यहाँ पे आपको कंफ्यूज नहीं होता होना, ठीक है। कई बार क्या होता है संप्रभात वर्ग भी लिखा जाता है तो भी आपका मतलब वही है। कई बार क्या होता है कि इस पर अभिजात वर्ग लिखा जाता है या फिर भू भूपति अभिजात वर्ग लिखा जाता है तो भी मतलब यही निकलेगा। आप ये माइंड में सेट कर लेना, ठीक है। इसका कई सारे मतलब अलग अलग वर्ड्स के हिसाब से ये क्वेश्चन का आंसर वही बनता है। कहने का मतलब क्या है कि अपर क्लास और जो फार्मर क्लास था, जो कृषक वर्ग था, जो निम्न क्लास निम्न क्लास के लोग थे, उनके बीच में संघर्ष की प्रकृति क्या थी, किस प्रकार से संघर्ष था, नेचर ऑफ संघर्ष क्या था, ये हमें पूछता है क्वेश्चन के अंदर में। संघर्ष की प्रकृति, नेचर पूछता है कि किस प्रकार का संघर्ष का नेचर रहा। तो यहाँ पे नॉर्मली क्या था, जो अपर क्लास था, कृषक वर्ग, कुलीन वर्ग था या अभिजात वर्ग था या भूपति वर्ग था, उसने क्या किया, भूमियों पे कब्जा कर लिया, भूमि पे कब्जा कर लिया, जमीन पे अधिकार कर लिया। उस पे अधिकार होने के कारण से क्या हुआ कि जो कृषक वर्ग था उससे भूमि छीनती चली गई, भूमि पे टैक्स लागू कर दिया उन्होंने कि भैया जो आपके पास जमीन है उसको टैक्स वसूल, टैक्स देना पड़ेगा। खेती करने के लिए भी उनको टैक्स देना पड़ता था, जिसके कारण से क्या हुआ, कृषक के ऊपर में ना एक लगान की बोझ बढ़ती चली गई, टैक्स का बोझ बढ़ता चला गया, कर्जे की तरह दबता चला गया। कर्जा क्यों, उसको टैक्स चुकाने के लिए, खेती करने के लिए कर्जा लेना पड़ा। तो इसके कारण से जो जो चीज़ें हो रही थी वहाँ पे आसपास में, जो भी घटनाएं घट रही थी, इसके कारण से क्या हुआ, कृषक वर्ग के अंदर में भुखमरी जैसी स्थिति बन जाती है, भूखे मरने की नौबत आ जाती है, ठीक है। वो ऋण के बोझ दबता चला जाता है, वो कर्जा लेता चला जाता है, ठीक है। उनकी जमीन उनसे छीन ली जाती है, उन पर जमीन पे उनका मालिकाना अधिकार नहीं रहता है, ठीक है, जिसके कारण से राजनीतिक जो सत्ता होता है उसकी भागीदारी नहीं रह पाती है। बहुत सारी जो परिस्थिति उस समय पे डेवलप हो रही थी, उसके कारण से यहाँ पे दोनों के बीच में मध्य संघर्ष देखने के लिए मिलता है। और ये जो पूरा कॉन्फ्लिक्ट था कहाँ पे देखने के लिए मिलता है, प्राचीन यूनान के अंदर में स्थिति बनती है। प्राचीन यूनान के अंदर में एक ऐसा टाइम आया जब कुलीन जो वर्ग था, जो अपर क्लास था, ठीक है, चाहे आप भूपति बोल लो, कुलीन वर्ग कह लो या अभिजात वर्ग बोल लो, वो बहुत ज़्यादा स्ट्रांग हुआ। उसने स्ट्रांग हुआ तो अपने जो भी जमीन थे उन पर उसने अपना अधिकार स्थापित किया। अधिकार स्थापित करने के साथ साथ में उसने उसके ऊपर में टैक्स लागू कर दिया। टैक्स लागू करने के बाद जमीन के ऊपर में पूरी तरह से अपना अधिकार लागू किया, खेती नहीं कर सकते थे, खेती करने के लिए अलग अलग तरह से टैक्स लगाया गया कि आपको इस तरह से कर देना पड़ेगा। तो बहुत सारी स्थिति थी जिसके कारण से दोनों के बीच में संघर्ष जैसी स्थिति बनती है। और ये जो पूरा टाइम पीरियड की हम बात करें ना, 800 से लेकर 500 ईसा पूर्व के बीच की बात कर रहे हैं हम, ठीक है। तो ये पूरा रहता है। यहाँ पे कुलीन वर्ग को संप्रभात वर्ग भी बोलते हैं, इसको ये भी याद रखना आप, ठीक है।
आगे हम इसके अंदर में बात करें तो बाद में क्या होता है कि धीरे धीरे करके यहाँ पे जब ये संघर्ष बहुत ज़्यादा बनने बढ़ने लग जाता है, बहुत बड़े स्तर पर संघर्ष होने लगता है, तो फिर मध्य यहाँ पे आपस के बीच दोनों किसान और कुलीन वर्ग के बीच में समझौता जैसी स्थिति बनती है, जहाँ पर सबसे बड़ी मांग क्या थी कि उनको किसानों को बंधन से मुक्त किया जाए, जो उनको गुलामी के बंधन में, कर्ज के बंधन में जो बांधा जा रहा है उससे मुक्त किया जाए, किसानों को फ्रीडम दी जाए, राइट्स दी जाए, ठीक है, उनको उनकी ज़मीन वापस दी जाए। और सबसे बड़ी क्या था बंधन, जो ऋण के बंधन था ना, जो उनके ऊपर कर्जा लग रहा था उससे उनको छुट्टी मिले। तो ये सारी चीज़ें मांग थी और उनको माना गया, उनको एक्सेप्ट किया गया। किसानों को जो मौजूदा ऋण था उसको भी माफ़ किया गया कि आपने जो पहले का बकाया राशि था, ठीक है, कर्जा था, वो भी आपसे नहीं लेंगे, इस तरह से माफ़ करके यहाँ पे जो संघर्ष था उसको ख़त्म किया गया, ठीक है। तो ये भी एक अच्छा क्वेश्चन है, बनता है, कई बार एग्जाम में पूछा जाता है। और अभी तक मैंने दो क्वेश्चन पेपर करवाया, दोनों क्वेश्चन के अंदर में ये पेपर के अंदर में ये क्वेश्चन रिपीटेड था। तीसरे क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, चौथे क्वेश्चन की ओर, सॉरी। चौथा क्वेश्चन कहता है कि रोमन साम्राज्य में ईसाई धर्म का प्रसार का वर्णन कीजिए। देखो कल वाला जो क्वेश्चन पेपर मैंने करवाया था, ठीक है, तो उस वाले क्वेश्चन पेपर के अंदर में भी ये वाला क्वेश्चन रिपीटेड था कि रोमन साम्राज्य के अंदर में ईसाई धर्म का वर्णन कीजिए, प्रचार प्रसार जो भी था किस तरह से हुआ। अब देखो यहाँ पे जब हम बात करते हैं रोमन साम्राज्य में ईसाई धर्म के बारे में, तो यहाँ पर क्या था कि जो भी रोमन साम्राज्य के उस समय शासक वर्ग था वो ईसाई धर्म के प्रति उतना उदासीन नहीं था, उतना ज़्यादा लगाव नहीं था। पर एक ऐसा समय आया कि जब जो भी समाज के अंदर में रहने वाले जो जनता थी, आम जनता थी, उसका ईसाई धर्म के प्रति बहुत ज़्यादा लगाव हुआ, ठीक है। ईसाई धर्म की जो पावर थी वो बढ़ती चली गई, जिसके कारण से रोमन साम्राज्य के जो साम्राज्यपति थे वो डर के मारे, भय से ईसाई धर्म को अपनाना स्टार्ट करते हैं और उसका प्रचार प्रसार करना स्टार्ट करते हैं, ठीक है, ये भी देखा जाता है। साथ साथ में इसका रीज़न यहाँ पे देखोगे अगर कि किस तरह से रोमन साम्राज्य के अंदर में ये सारी चीज़ें हुई, तो यहाँ पे ये माना गया कि ईसाई धर्म की जो स्थापना थी ना वो भय के कारण से हुआ, ठीक है, डर के कारण से, भय के कारण से किया गया, ठीक है। साथ साथ में यहाँ पे देखा जाता है कि जो जो शासक थे उनको ऐसा प्रतीत हुआ कि अगर वो इसको नहीं अपनाएंगे, ईसाई धर्म को नहीं लेकर चलेंगे, तो जो विद्रोही है उनका शासन को विद्रोह कर सकते हैं, उनके खिलाफ विद्रोह के लिए उतर सकते हैं, उनके खिलाफ विद्रोह कर सकते हैं। इसके कारण से यहाँ पे उन्होंने ईसाई धर्म को अपनाने की चेष्टा करी और अपनाया, जो भी कह सकते हो आप यहाँ पे मान सकते हैं। रोमन साम्राज्य में जो लोग थे ईसाई धर्म को अपनाकर अपनाना प्रारंभ किया। तीसरी शताब्दी में जो ये रोमन साम्राज्य था काफ़ी लोकप्रिय हुआ और ईसाई धर्म ने मत और प्यार का जो मतलब एक संदेश दिया कि भाई मेरा जो उनका मतलब आइडियोलॉजी मेन था कि मैं प्यार का संदेश फैला रहा हूँ, ठीक है, ये एक मेन आइडियोलॉजी सबके सामने सेट किया, जिसके कारण से लोग बहुत ज़्यादा मात्रा में जुड़ते चले गए और जो शासक वर्ग था उसने भी इस वर्म इस धर्म को अपनाना स्टार्ट किया। इवन उसको राजधर्म के तौर पर, रोम साम्राज्य का राजधर्म के तौर पर भी उसको स्थापित किया गया और पूरे रोम में इसका प्रचार प्रसार किया गया, फैलाया गया, ठीक है, इसके प्रसार पर जोर दिया गया, इसका विस्तृत विस्तार करने पर जोर दिया गया। ईसाई धर्म के अंदर में जो साम्राज्य था उसको काफ़ी लोकप्रिय बनाया गया, इसके कारण से सारी चीज़ें विकसित होती है, विस्तृत होती है, ये चीज़ें हमें देखने के लिए मिल जाता है। पर मेनली यहाँ पे जो सबसे पहला पॉइंट आपको हमारे माइंड में याद रखना है इस क्वेश्चन के अंदर में जो भी रोमन साम्राज्य थे वो ईसाई धर्म को स्टार्टिंग में अपनाना नहीं चाहते थे, आपस में मतभेद था रोम ईसाई धर्म को लेकर, ईसा को लेकर। पर ईसा के जो विचार थे, जो लोगों को उसके प्रति जो प्यार और बंधन जो भी चीज़ें थी उसको जो बोला जा रहा था, उसके कारण से, ईसा के विचारों के कारण से जो लोग जिस तरह से अट्रैक्ट हो रहे थे, जिस तरह से लोग जुड़ते जा रहे थे, विद्रोह का जो भावना आ रहा था लोगों के अंदर में, जिसके कारण से रोमन साम्राज्य के जो शासक थे उन्होंने ईसाई धर्म को अपनाया। ओनली फॉर द भय के रीज़न इसका निकल कर आता है, डर के मारे, भय के मारे यहाँ पर रीजन बनकर आता है। ठीक है, समझ में आता है। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है, यहाँ पे टिप्पणी लिखना आप इजीली लिख सकते हो। माया सभ्यता क्या होता है, ये सारे इजी टॉपिक्स होते हैं, कोई दिक्कत वाली बात है नहीं। ठीक है, और अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आता है हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्स, जहां पर हम बात करते हैं सामंतवाद के दो चरणों में किस प्रकार के उत्पादन संगठन में परिवर्तन आए। अब देखो यहाँ पे ना सबसे बड़ा क्वेश्चन क्या बनकर आता है, अगर आप सही से नहीं पढ़ते हो तब आपको कंफ्यूजन होगा, अगर ध्यान से क्वेश्चन नहीं पढ़ा तो। कई बार क्या होता है, हम क्वेश्चन आधा पढ़ते हैं कि सामंतवाद के दो चरण, तो यहाँ पे क्या होता है, हम दो चरण एक्सप्लेन करना शुरू कर देते हैं कि सामंतवाद के दो चरण कौन कौन से हैं। पर हमारे क्वेश्चन के अंदर में सामंतवाद के दो चरण नहीं पूछ रहा, वहां पे पूछ रहा उत्पादन के संगठन, किस तरह से पैदावार हो रहा था, किस तरह से प्रोडक्शन हो रहा था, उत्पादन के संगठन क्या आते हैं, उसके बारे में यहाँ पे क्वेश्चन आता है। पर सबसे पहले हम बात करते हैं सामंतवाद के दो चरण कौन से हैं। तो सामंतवाद के दो चरण निकल कर आते हैं, जिसमें हम पहले चरण के अंदर में बात करते हैं नौवीं से लेकर ग्यारहवीं शताब्दी का, जिसके अंदर में श्रम प्रधानता की बात की जाती है। जो श्रम होता है ना, लेबर वर्क होता है, उसको प्रधानता की बात की जाती है। दूसरी जो टाइम पीरियड होती है वो ग्यारह से लेकर चौदहवीं शताब्दी तक का होता है, जिसके अंदर में कृषि उपज के बारे में बात की जा, जाती है, जनसंख्या वृद्धि के बारे में बात की जाती है। तो इन सब चीज़ों पर जोर दिया जाता है दूसरे चरण के अंदर में। आपको माइंड में हल्का सा रखना है सामंतवाद के दो चरण किस प्रकार के थे। अब हम बात करें कि सामंतवाद के अंदर में उत्पादन संगठन का किस तरह से परिवर्तन आया, तो इसके अंदर में क्या होता है कि उत्पादन के जो तरीके थे उसके अंदर में सामंतवाद की अवधारणा विकसित करने के लिए धीरे धीरे विकसित किया गया। इसका जो श्रेय है ना, जो पूरा किस प्रकार से उत्पादन का जो तरीका विकसित हुआ सामंतवाद का, इसका जो श्रेय जाता है कि जिसने इसकी अवधारणा को विकसित किया, अंग्रेजी इतिहासकार पेरी एडरसन को जाता है। नाम याद रखिएगा, पेरी एडरसन, ठीक है, पेरी एडरसन को इसका श्रेय जाता है, जिसने वो तो सामंतवाद के अंदर में उत्पादन का विचारधारा को डेवलप किया था, उत्पादन के तरीकों को विकसित किया था। उन्होंने अपनी जो विचार थे उन्नीस सौ अठहत्तर में, 1978 में सबके सामने रखा कि भैया इस तरह की ये विचारधारा है, और मार्क्सवादी दृष्टिकोण के अलग उपयोग फलस्वरूप ऐसे ऐतिहासिक परिप्रेक्ष्य का सामना उन्होंने किया, सामने आए। मतलब जो मार्क्सवादी विचारधारा थी उससे एकदम अलग हटकर ये विचारधारा लेकर आए थे। ठीक है, पेरी एडरसन का जो विश्लेषण था, सामंतवादी व्यवस्था के खंडन को अर्थव्यवस्था को पिछड़ने तथा पतन के विखंडीकरण युग को माना मानना था। जैसे देखो जो सामंत वाली व्यवस्था थी पेरी एडरसन से पहले जो जिस तरह की व्यवस्था चल रही थी उसके अंदर में माना गया कि सामंत सामंतवादी व्यवस्था के कारण से जो अर्थव्यवस्था है वो पिछड़ जाएगा, ठीक है, या फिर उसका पतन हो जाएगा या विखंडनकरण हो जाएगा, उसको मानने से इनकार किया, बोला इस तरह से नहीं हो सकता चीज़ें, इसकी बात वहाँ पे कहते हैं। साथ साथ में उनका ये भी मानना था कि जो क्लास की उत्पादन का जो तरीका है, क्लास की एक इतिहासकार थे, ठीक है, क्लास की उत्पादन का जो तरीका है जिसमें दासों का इस्तेमाल किया जाता था, ठीक है, उसकी अपेक्षा में जो सामंतवाद था वो अधिक विकसित व्याख्या के तौर पर उन्होंने इसको डिफाइन किया पेरी एडरसन ने, ठीक है, समझ में आता है। कृषि उत्पादन तथा कृषि के बारे में भी वो बात करते हैं कि किस प्रकार से अधिशेष में बढ़ोतरी हुई सामंतवाद के कारण से, सामंतवाद उत्पादन के कारण से किस प्रकार से कृषि में विकास हुआ, ये भी बात करते हैं। सामंतवाद के भीतर कई संरचनाएं का अंतर्विरोधी थे, इसके बारे में वो बोलते हैं। साथ साथ में वो ये भी बोलते हैं कि इसके बावजूद कुल मिलाकर को कई युगों से मतलब जो कृषि अर्थव्यवस्था थी वो प्रगति की ओर विकसित हो रही थी, अग्रसर हो रही थी, इसके बारे में वो डिफाइन करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे पेरी एडरसन का पूरा एक आइडियोलॉजी क्या था, किस तरह से उसने क्लास की जो उत्पादन की विचारधारा थी उसको किस तरह से डिफाइन करते हैं, किस तरह से उसको काटते हैं, इसके बारे में यहाँ पे क्वेश्चंस के आंसर बनकर आते हैं। पर सबसे पहले जब आप आंसर लिखोगे तो सबसे पहले पेरी एडरसन को आप डिफाइन करोगे कि पेरी एडरसन है क्या। उससे पहले जो इंट्रोडक्शन के अंदर में आपको सामंतवाद के दोनों चरणों को डिफाइन करना पड़ेगा, थोड़ा सा डिफाइन कीजिए, उसके बाद में पेरी एडरसन का वहाँ से स्टार्ट कीजिए। अगर क्लासिकी का आपने पढ़ रखा है तो क्लासिकी का भी जरूर बताइए, अगर नहीं पढ़ रखा है तो मैंने जो लास्ट फाइव ईयर के क्वेश्चन पेपर की वीडियोस बना रखे है उसके अंदर मैं क्लासिकी का समझा रखा है और शायद अलग से भी मैंने वीडियोस बनाकर समझा रखा है, तो आप उन वीडियोस को भी जरूर देखें। जो सामंतवाद वाला यूनिट है ना पूरा, जो एम एच आई जीरो वन का मैंने करवा रखा है तेईस चौबीस चैप्टर, उसके अंदर में सामंतवाद वाले यूनिट के अंदर में आ, क्लासिकी का जो विचारधारा है क्लासिकी उत्पादन का, वो मैंने अलग से बता रखा है, वो जरूर देख ले जिससे आपको समझ में आएगा क्लासिकी उत्पादन की विचारधारा क्या है। अब हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन का, जहां पे हम बात करते हैं कि हिंद महासागर में पुर्तगाली व्यापार का विश्लेषण किस प्रकार से हुआ, पतन किस प्रकार से हुआ, क्या कारण थे। अब देखो जब हम बात करते हैं पुर्तगालियों का, देखो पुर्तगाली जब भारत के अंदर में आए, ठीक है, कब आए थे, तो 1498 के अंदर में पुर्तगाली भारत के अंदर में आए। वास्को डी गामा आपने पहली दूसरी तीसरी में बहुत बार पढ़ा होगा कि वास्को डी गामा भारत आए थे, ठीक है, हमारे में तो कविता भी थी वास्को डी गामा को लेकर। तो जब भारत के अंदर में वास्को डी गामा आए तो उसके समय पे जब देखा यहाँ पे कितनी ज़्यादा भारत के अंदर में उत्पादन शक्ति है, किस प्रकार के पदार्थ उपलब्ध है, तो लालच जो मन में होता है ना वो हर व्यक्ति की तरफ से भारत के लिए लेकर उनके मन में भी था, उस तरह से पुर्तगालियों के मन में भी था, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होता है, पूरी एक व्यवस्था वो लागू करते हैं जिसके अंदर में एक तरह से मान लो जो आज की आधुनिक व्यवस्था है वो काफ़ी हद तक सिमिलर थी उनकी व्यवस्था से। किस तरह की व्यवस्था थी उनकी, तो जो भी जहाज हिंद महासागर के आसपास से गुजरता था उसको एक तरह से टैक्स पे करना पड़ता था, ठीक है, पुर्तगालियों को टैक्स पे करना पड़ता था। पुर्तगालियों को इजाज़त के बिना मसाले या फिर अदर जो चीज़ें होती थी, पदार्थ होते वो लेके नहीं जा सकते थे। अगर आप वहाँ पे आ रहे हो तो टैक्स पे करोगे तो आपको सुरक्षा दी जाती थी, आपके नाव को बाहर निकाला जाता था। अगर आप टैक्स पे नहीं करते हो, हथियार लेके जाते हो, कुछ और करते हो, तो उसके जहाज़ पे कब्जा कर लिया जाता था।
जो पायलट होता था या जो चीज़ें होते होते नाविक होते थे उनको मार दिया जाता था। तो इस तरह से चीज़ें देखी जाती थी हिंद महासागर के अंदर में पुर्तगाली व्यापार का, ठीक है। पर इसका पतन का मेन कारण क्या रहता है, तो आपसी संघर्ष हो जाता है, जो उसकी नीतियाँ होती हैं वो रहता है, ठीक है। तो इस तरह के कुछ चीज़ें रहती है जिसके कारण से पुर्तगालियों का जो ये व्यापार पतन था वो धीरे धीरे पतन की ओर अग्रसर होता है और पतन होता है, ठीक है। तो यहाँ पे कई सारे इतिहासकारों का भी जिक्र किया जाता है। यहाँ पे जो पूरा एशियाई व्यापार पे वर्चस्व स्थापित करने का मेन उद्देश्य था पुर्तगालियों का, ठीक है। यूरोप में भेजे जाने मसाले पर एकाधिकार करना इनका मुख्य उद्देश्य था। यूरोप में जितने भी मसाले जाते थे वो पुर्तगालियों से ही होकर जाते थे। एक रूल जैसा बना दिया था कि आपको एक टैक्स पे करना पड़ेगा अगर आप यहाँ से बाहर निकलते हो, सामान की चेकिंग करवाओ, अगर उसमें मसाले निकलते हैं तो आप नहीं लेके जा सकते, ठीक है। इस तरह की व्यवस्था की गई थी। अगर आप टैक्स पे नहीं करते हो तो आप सवारी सामान की खुद जिम्मेदार है, ऐसा वाला स्लोगन भी उन्होंने लगा रखा था। आपके ऊपर हमला हो सकता है, आपके सामान को चोरी हो सकती है, जो भी व्हाट्सएवर उस टाइम के अनुसार से वो सारी चीज़ें हो सकती है, पॉसिबिलिटी थी, ये कहा जाता था, ठीक है। आपके बुक में बहुत अच्छे से इसको भी एक्सप्लेन कर रखा है, एक बार आप थोड़ा सा पढ़िएगा समझ में आएगा। पर ये क्वेश्चन उतना ज़्यादा खास है नहीं, ठीक है। नॉर्मली अगर इस वाले टॉपिक के अंदर में पढ़ोगे तो पुर्तगालियों के बारे में थोड़ा सा अगर आप पढ़ लेते हो तो समझ में आ जाएगा और ईजिली आप बनाकर कर सकते हो। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा कहता है मार्टिन लूथर। आपने कई बार पढ़ा होगा मार्टिन लूथर किंग के बारे में। योगदान का वर्णन कीजिए यूरोप में प्रोटेस्टवाद के उदय के विश्लेषण को लेकर। अब देखो प्रोटेस्टवाद है क्या, आप क्वेश्चन बहुत बड़ा है, समझ में आना चाहिए सभी को कि प्रोटेस्टवाद है क्या। तो एक टाइम पीरियड ऐसा आ गया था, ठीक है, जब यूरोप के अंदर में जहां पर धर्म की शक्ति बहुत ज़्यादा बढ़ गई थी, धर्म का जो दबदबा था ना, ठीक है, रिलीजन का, वो बहुत ज़्यादा हो गया था। कौन से धर्म का, तो ईसाई धर्म का, पॉप का, ठीक है। जो पॉप होते हैं ना, उनका धर्म का बहुत ज़्यादा दबदबा हो गया था पॉप का, ठीक है। तो पॉप का इतना ज़्यादा दबदबा हो गया था तो अगर वो बोल दे रात तो रात, दिन तो दिन, ठीक है। तो ये इस तरह से पॉप का दबदबा चल रहा था। तो मार्टिन लूथर कहते हैं उनके विरोध में उतरे, किस तरह से जो लोगों को जनजागृति आना था, पुनर्जागरण आना था, ठीक है, उसके लिए यहाँ पर उतरते हैं और वहाँ से पुनर्जागरण या फिर जनजागृति की शुरुआत भी आप बोल सकते हो, जहाँ पे लोगों को जनजागृति आती है, पुनर्जागरण की शुरुआत होती है, ठीक है, समझ में आता है। अब यहाँ पे क्या चल रहा था, किस तरह से प्रोटेस्टवाद चल रहा था, तो यहाँ पे ये देखा गया कि पूरा जो रोमन कैथोलिक चर्च था पूरा वो, ठीक है, उसका मूलभूत सिद्धांत ना असंतोष बढ़ रहा था। आपसी जो मेन सिद्धांत था उसके अंदर में असंतोष लोगों के मन में बढ़ता जा रहा था। जो चर्च के ईसा के जो शिष्य थे, प्रारंभिक शिष्य थे या धर्मगुरु के जो उपदेश थे, उनकी जो भावना थी उससे दूर हट चुके। जो मेन उपदेश थे कि भाई तुम्हें इस रास्ते पे चलना है, जो उनका पूरा जो एक तरह से मान लो जो रूल बुक था, वो रूल बुक को फॉलो ही नहीं कर रहे थे, ये देखा गया। साथ साथ में क्या था, चर्च और ईसाई धर्म के जो ईश्वर की नियुक्ति के लिए अभिभावक थे जो स्वीकार किया जाता था, ठीक है, मतलब जैसे कि ईसाई चर्च और ईसाई धर्म के लिए जो ईश्वर की नियुक्ति की जाती थी ना कि भैया ये वाला बंदा है जो आपका मैसेज को ईश्वर तक पहुंचाएगा, उसमें अभिभावक के रूप में स्वीकार नहीं किया जा सकता था, ये देखा जाने लगा।
साथ साथ में क्या था, प्रोटेस्टवाद का जन्म का मुख्य कारण ये माना गया कि चर्च के जो अंतर्गत बुराइयां थी जो पंद्रहवीं और सोलहवीं शताब्दी के अंदर में पैदा हो गई थी, ठीक है, उसके कारण से यहाँ पर प्रोटेस्टवाद का जन्म होता है। पंद्रहवीं और सोलहवीं शताब्दी के अंदर में, ठीक है, पंद्रहवीं सोलहवीं शताब्दी के अंदर में क्या हुआ, चर्च को लेकर लोगों के मन में बुराइयां आने लगी कि यार ये तो जो पॉप व्यवस्था है, जो ईसाई धर्म के जो लोग हैं, जो मेन जो ऊपर वाले लोग हैं, वो तो बहुत गड़बड़ कर रहे हैं, ठीक है। क्या गड़बड़ कर रहे हैं, तो पादरियों की अज्ञानता, विलासिलता चर्च की पर्दों के पीछे जो से होती थी विलासिलता, मतलब क्या, लग्जरी लाइफ जो जी रहे हैं, जो पादरी सब थे वो अज्ञान थे, ठीक है। और पर्दों एवं सेवाओं की बिक्री, एक तरह से बिक्री की जाती थी सेवाओं की। किस तरह से, मान लो आपने कोई मर्डर करके गए और आपने बोला, जैसे आपने ईसाई धर्म में, मैं यहाँ पे किसी धर्म का मजाक नहीं उड़ा रहा, ठीक है, आप ये माइंड, फॉर एग्जाम्पल आप ईसाई धर्म में क्या है, सबसे अच्छी चीज़ क्या होता है, कन्फेस करने का एक ऑप्शन होता था कि आप कन्फेस कर सकते हो। अभी भी है कन्फेस, जाकर आप चर्च में जाकर आप कन्फेस करते हैं कि सर मैंने ये गलती कर दी, ठीक है, वहाँ पे पादरी को बोलते थे। तो पहले कन्फेस लेटर जैसा चीज़ें निकलती थी कि कन्फेस लेटर दिया जाता था, तो उसको बेचना शुरू कर दिया गया कि आपने किसी का कुछ बुरा किया है, आपके साथ कुछ बुरा हुआ है, कुछ भी है जो व्हाट्सएप पर आपने किसी का एक रुपये चोरी कर लिया, ठीक है, आपने The E Nub चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ये बुरा कर दिया आपने, भैया आपने सब्सक्राइब नहीं किया, अगली वीडियो डालूंगा आप देख नहीं पाओगे, ठीक है, तो सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो अब अगर आपने नहीं किया है सब्सक्राइब, मान लो ये क्राइम था, आपने बुरा कर दिया, तो आप करोगे क्या, तो आप क्या करोगे, तो जाओगे चर्च में, भैया मुझे ना एक कन्फेस लेटर दे दो और साइन करके अपना, जिससे मैं प्रूफ हो जाऊं कि मैंने कन्फेस कर लिया है, उसके बदले में पैसे। तो एक तरह से वो बेचने की प्रक्रिया स्टार्ट हो गई थी। तो ये सारा यहाँ पर एक कमियां जो दिखाई जाती है वो बताया जाता है, ठीक है। यहाँ पे कहा जाता है कि जो चर्च थे ना, पदों पे बंटवारा आपस में किया जाता था, अच्छा तू ये वाला तू ले ले पद, ये वाला मैं ले रहा हूँ। तो इस तरह से सब जो पद थे उसकी बंटवारा किया जाने लगा। एक पादरी एक से अधिक पद रखना चाहता था, ठीक है। असंतोष की और शिकायत बढ़ रहे थे, इसके कारण से इनके लोग थे वो शिकायत बढ़ते जा रहे थे। पॉप के जो नैतिक रूप से भी जो भ्रष्ट जो लोग थे वो पॉप में जो मतलब अभी जैसे देखोगे प्रो फ्रांसिस्को करके जो इटली के रहने वाले हैं, अभी इटली के शायद पॉप है, मुझे उनके बारे में ज़्यादा जानकारी नहीं है, ठीक है, तो अगर किसी को हो तो मुझे बताना इस समय करंट में पॉप कौन है, ठीक है, तो ये मुझे बताना। ऐसे जहाँ तक है पॉप फ्रांसिस्को करके हैं उनका नाम है। तो जो पॉप थे उस टाइम पे, तो उनके लिए भी असंतोष की भावना बढ़ती जा रही थी। जो दो, जो नैतिकता रूप से भ्रष्ट माना जा रहा था, जो छठा पॉप अलेक्जेंडर हुए थे और दसवां पॉप जो लियो हुए थे, ठीक है, वो भले बुरे सभी सब सब उपायों से पादरी को धन इकट्ठा करने में लगे हुए थे, ठीक है। पादरी सब क्षमा प्रदान करने के लिए लोगों से पाप का एक प्रायश्चित करने के लिए, मतलब पाप को अपने धोने के लिए पैसे मांगा करते थे। पैसे देकर सभा पत्र या फिर इनलोलेजन करके ना एक पत्र होता था उसको दिया करते थे, सभा पत्र दिया करते थे कि आपको ये क्षमा मिल गया है। मुक्ति प्राप्त करने के लिए भी, पापों से मुक्ति के लिए भी इस तरह से पैसा लेना वसूल करने लगे। फिर जब राजा द्वारा ये कहा गया कि नहीं नहीं ये चीज़ें गलत है, तो उन्होंने बोला कि जैसे इनके पास पैसे बहुत थे, चर्च के पास उस टाइम पे पैसे बहुत थे, पर इनको टैक्स नहीं देना होता था, टैक्स नहीं दे सकते थे, पैसे तो थे, कमाई का जरिया भी तो था, पैसे भी थे, पर टैक्स नहीं दे सकते थे। तो जिसके कारण से क्या किया, पॉप ने क्या कर दिया, और जो पादरी थे उन्होंने क्या बोल दिया, टैक्स देना भाई भगवान के खिलाफ है, भगवान ने बोला ही नहीं टैक्स देने के लिए, मैं कैसे दे दूँ, तो ये चीज़ें भी की गई, ठीक है। तो यहाँ पे बहुत अच्छा टॉपिक है, अगर आप पढ़ोगे तो बहुत इन्फॉर्मेशन मिलेगा, मज़ा भी आएगा पढ़ने के लिए, थोड़ा रिलीजन एंगल भी है तो आपको पढ़ना चाहिए वाला टॉपिक। अगर आपके एग्जाम में आए ना आए बात की बात, पढ़ना चाहिए जरूर, ठीक है। आप इस टॉपिक को जरूर पढ़िएगा। चैप्टर आपका अगर हम बात करें चैप्टर कौन सी है तो धार्मिक संस्थाएं चैप्टर का आपका नाम रहता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन हमारा आता है और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन तो नहीं बट फिर भी ठीक है, मध्यकालीन यूरोप में जनसांख्यिकी में आए परिवर्तन और उत्तरदायी कारकों की चर्चा कीजिए। अब देखो जिस टाइम पीरियड की हम बात करते हैं ना कि किस टाइम पीरियड के अंदर में ये पूरा टाइप परिवर्तन आया, जनसांख्यिकी के अंदर में किस तरह से परिवर्तन आया, तो उसके कई सारे रीजंस देखते हैं। सबसे पहले क्या था, उत्पादन के तकनीकों में परिवर्तन होता चला गया इस पूरे टाइम पीरियड के अंदर में, ठीक है, जिसके कारण से क्या हुआ कि लोग थे बहुत ज़्यादा मात्रा में उत्पादन कर रहे थे, नए नए औजार आ चुके थे मार्केट के अंदर में, जिसके कारण से भी उत्पादन की जो शक्ति थी वो बढ़ चुकी थी। साथ साथ में क्या था कि जो पी-, जो पीछे औजार थे, औजारों का नए तरीके से उपयोग करना, कृषि में किए जाने वाले औजारों में बदलाव, अर्थव्यवस्था का विस्तार हो रहा था, व्यापार का प्रसार हो रहा था, जनसंख्या की जो सघनता थी उसके अंदर में बहुत तेज़ी से वृद्धि होने लगी, ठीक है। जो जो अलग अलग तरह के कबीले थे वो बाहर निकल कर आ रहे थे, ठीक है, और आपसी जो शताब्दियों में जो युद्ध हुआ था वो एक तरह से रुक चुका था, ठीक है, और ये सारा पूरा टाइम पीरियड इस तरह से चल रहा था। बट साथ साथ में जो जनसंख्या में परिवर्तन आता है क्या होता है कि युद्ध, युद्ध होने से बहुत ज़्यादा जान मान की हानि हुई। तो अब मान लो सौ लोग गए लड़ने के लिए, चालीस लोग, चालीस के चालीस मर गए, साठ ही लोग बचे। तो इस तरीके से किस तरह से जनसंख्या के ऊपर प्रभाव पड़ रहा है। नई नई बीमारियां इंट्रोड्यूस हो रही थी। इंट्रोड्यूस मतलब ये नहीं कि हेलो I am corona, ऐसा नहीं बोल रहे थे, कहने का मतलब क्या, लोगों को बीमार कर रहे थे, मर रहे थे लोग, उसके कारण से लोगों के पास उसका इलाज नहीं था, जिसके कारण से भी इसका इंपैक्ट डायरेक्टली जनसंख्या के ऊपर में पड़ा और लोग बहुत ज़्यादा परिवर्तित होता चला गया, ठीक है। तो ये पूरे टाइम पीरियड के अंदर में हम बात करते हैं कि आधुनिक विश्व के अंदर में किस प्रकार से जनसंख्या प्रवृत्ति संक्रमण फैला, किस प्रकार से सारी चीज़ें हुई, ठीक है, आधुनिक विश्व के अंदर में सारी परिवर्तन किस प्रकार से रहा, ये सारा कुछ यहाँ पे हम बात करते हैं, ठीक है। नौवां क्वेश्चन समझ में आता है। दसवां क्वेश्चन आपका टिप्पणी बेस होता है कि टिप्पणी कीजिए, बंजारा, बारूदी क्रांति, ये सब नॉर्मल टिप्पणी है, टिप्पणी वाले क्वेश्चन तो मुझे पसंद नहीं है, बट अगर कोई लिखना चाहे तो वहाँ पे लिख सकता है, इजी टॉपिक्स हैं, कवर कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे मैं वीडियो को एंड करूँगा। Thank you so much for watching me, thank you so much for listening me, bye bye, take care, all the best. But एक रिक्वेस्ट आप सभी से वीडियो के लास्ट में यही करूँगा कि आप हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। आपका एक एक लाइक शेयर सब्सक्राइब से हमें मोटिवेशन मिलता है, हम और अच्छे से मेहनत करने की कोशिश करते हैं और आपके लिए वीडियो बना के ला पाते हैं। तो friends bye bye, take care, all the best.